भारत माता की आवाज पहड़ी के उस पार सुनाई देनी चाहिए भारत माता की भारत माता की लद्दा के लेप्रिनेन गवरनर बीडी मिस्राजी केंद्रिय मंत्री संजय सेट चीफ अब डिफेंस स्ताफ जनरल अनिल चहवान तीनों सेनाओं के सेनाध्यक्ष करगिल युद्व के समय सेनाध्यक्ष रहे जनरल बीपी मलिक जी पुर्व सेनाध्यक्ष जनरल मनेच पांडे जी वीरता पुरसकार प्राप्त सेवारत और सेवा निवरत्त सैनिकों करगिल युद्व के बहदूर वीरों की माताएं दीर नारियां और उनके समस्त परीजन सेना के बहदूर जवानों और मेरे प्रिय देश वासियों आज लद्दा की ये महान धर्ती कारगिल विजय के पचीस वर्ष पूरे होने की साक्षी बन रही है कारगिल विजय दिवस हमें बताता है कि रास्त के लिए दिये गए बलिदान अमर होते हैं दिन महिने वर्ष सदिया गुजरते हैं सदिया भी गुजरती हैं मौसम भी बदलते हैं लेकिन रास्त की रख्षा के लिए अपनी जान की बाजी लगाने वालों के नाम अमीट रहते हैं यह देश हमारी सेना के पराक्रमी महानायकों का सदा सर्वदा रणी है यह देश उनके प्रती क्रतग्य है साथियों मेरा सवभाग्य है कि कारगिल यूत्त के समय में में सामान्य देश्वासी के रूप में अपने सहनिकों के बीच था आज जब मैं फिर करगिल की धर्ति पर हूँ तो स्वाभाविक है वो स्मृतियां मेरे मन में ताजा हो गई कि मुझे आद है कि इस तरह हमारी सेनाओं ने इतनी उचाई पर इतने कठीन कि युद्ध ऑप्रेशन को अंजाम दिया था कि मैं देश को विजय दिलाने वाले ऐसे सभी शुर्विरों को आदर पुर्वक प्रणाम करता हूं मैं इन सहीतों को नवन करता हूं जिनोंने कारगिल मैं मात्र भूमी की रक्षा के लिए अपना सर्वोच बलिदान दिया साथियों कारगिल में हमने केवल युद्ध नहीं जिता था हमने सत्य संयम और सामर्थ का अध्भूत परिचय दिया था आप जानते हैं भारत उस समय शांती के लिए प्रयास कर रहा है बदले में पाकिस्तान ने फिर एक बार अपना और विश्वासी चहरा दिखाया लेकिन सत्य के सामने असत्य वर आतन की हार हुई